बफ्त शिरोमणी मा कर्मा देवी की आरती पूजन रास्टी अध्यक्ष तता प्रदेश अध्यक्ष रवीकरण साहू के करकमलो द्वारा प्रादेशिक कारेसमिती संस्कारतानी जवलपूर में शुबारम किया गया प्रादेशिक कारेसमिती का बैठक का मुख्यो देश सदन के समक्ष प्रगती प्रतिवेदन संपून भारत के प्रादिकारियों के द्वारा प्रगती प्रतिवेदन प्रसूत किया गया थता भारत के अंतिम पंक्ती में खड़े हुए गरीब वर्ग के साहु समाज के व्यक्ति को आर्थिक रूप से मजबूत बनाने के उत्देश को लेकर इस बैठक का आयुजन किया गया जिसमें तेलांगाना मद्प्रदेश उत्तरप्रदेश महराष्ट आंद्रप्रदेश 36 गड़ विविन प्रांतों से साहु समाज के परदिकारियों की इस बैठक में सम्मिलित हुए CTN News से दीपक कुमार साहु की रिपोर्ट आज यह जो मिटिंग रखे गई है यह राष्टे कार्सकारनी की बैठक की राष्टे तहलिक साहु समाज महसंगठन के बैनर के तले और यह हम लोग महात्मा गांधी को अपने प्रेड़ना के शरोत मानते हैं और महात्मा गांधी की का कहना था कि भारत की आत्मा गाउं में निवाश करती है तो हम लोग शहर से लेकर गाउं की तरफ चले हैं और जब हम लोग गाउं से लेकर प्रदेश तक हम लोग शंगठन जब बना लेंगे और जनजन तक ये संदेश दे देंगे कि जो भी पार्टी चुकि हमारे MP में 33 पंचायती राज का चुनाब 2020 में होने को है तो जो पार्टी हमारे समाज को अधिक से अधिक राजनीतिक भागिदारी 33 पंचायती राज चुनाब में अभी देगी हम लोग उसका ही सबसे जादा समर्थन करेंगे और आगे ये शंगठन पूरे प्रदेशों में कैसे किया जाए और इसको मजबूती मजबूती कैसे प्रदान यहां जबलबुर में राश्टी कारिशमिती की बैठक और कुछ आगे होने वाले अधिवेशन के बारे में कुछ चरचा के लिए आज ये बैठक रखी गई है और संगठन पूरुस्अर राष्टि शादर प्रकोष ईवा प्रकोष महिला प्रकोषब शाय टी सेस इल किस प्रकार से मद्ध प्रदेश के साथ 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 पूर भाबरत में ब्रदेशों में गाउं से गाउं से लेके जिला से लेके गाहों तक सभी जगह बिस्तार हो सके इसलिए यह मिटिंग रखी गई और आने वाले समय में एक दिल्ली में रेली करने का बहुत बड़ी रेली करने का एक प्रस्ताव समक्ष रखा गया उस पे बिचार के साथ आगे डिसाइड किया जाएगा कि कब दिल्ली में यह रे बुक्ष्ट में एक प्यारी करने कि बाते तामें, हम ईचार हो सक्षा में मुझ मोद्या उसलिए जह जाएगा जचरा ह।